Hello everyone, welcome to abhipedia. SEBI Grade A Assistant Manager is a most coveted vacancy and a dream job of many of aspirants like you. अब बात आती है कि क्या जब हमारा एग्जाम पास आ जाएगा, when we have only 1 और 2 मंथ्स इन आवर एग्जाम, तो इतने टाइम में हम प्रिपेयर कर लेंगे? नहीं। तो उसके लिए आपको अभी से थोड़ी-थोड़ी प्रिपरेशन शुरू करनी पड़ेगी, सो दैट कि जब एग्जाम पास में होगा then, uh, you just revise and practice mock tests, okay. But the most important thing is कि हाँ, किन किन टॉपिक्स पे हमें अभी से प्रैक्टिस कर देनी चाहिए। अब बात आती है कि अगर हम सब्जेक्ट देखें तो फेज़ एक, जो फर्स्ट फेज़ है, फर्स्ट फेज़ के अंदर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस माँगता है, प्रैक्टिस करनी पड़ती है उसके अंदर आपको ज़्यादा। और साथ में ही आपको क्या है कि जो सिंगल सिंगल छोटे छोटे से कंसेप्ट्स हैं वो भी आपको क्लियर करने पड़ते हैं हर एक टॉपिक के, ओके। तो इसलिए हम अभी आप लोगों के लिए क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड ही स्टार्ट करें कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम प्रिपेयर कर लें, ओके। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली हूँ data interpretation. Data interpretation is one of the important topic in quantitative aptitude section, because अगर हम बात करते हैं data interpretation की तो उसके अंदर भी काफ़ी वास्ट में है कि डाटा टेबल भी आपको मिल सकता है एग्जाम के अंदर, पाई चार्ट मिल सकता है, बार ग्राफ मिल सकता है आपको, लाइन चार्ट मिल सकता है, बट दिस इज कंफर्म कि 5 टू 6 क्वेश्चंस तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, ओके। तो data interpretation के अंदर ही आज हम डिस्कस करने वाले हैं data table. Yes, we will discuss data table. और डाटा टेबल में भी इंपॉर्टेंट डाटा टेबल्स हम डिस्कस करेंगे। तो आज की जो डाटा टेबल है that is missing data table. Missing data table सभी ने पेन सा-, कॉपी साथ में लेके बैठना है और साथ में कोशिश करनी है उसको सॉल्व करने की, ओके, सॉल्व करने की कोशिश करनी, ओके। सो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पे है आपके पास data table, yes this is table. अब जब भी डाटा टेबल का क्वेश्चन आता है या कोई भी डीआई आपको मिलती है, in that case what is the most important thing कि आपको पता होना चाहिए कि वो डीआई क्या रिप्रेजेंट कर रही है। अगर टेबल है तो टेबल क्या रिप्रेजेंट कर रही है, अगर हम कुछ हमारे पास कोई दूसरी डीआई है तो वो क्या रिप्रेजेंट कर रही है। दैट मीन्स कि first of all we will read the instructions carefully, okay. क्या है यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस, देखो क्या है ये। The table given below shows the capacity of 5 buses. 5 buses हैं that are A B C D E and percentage seats that were filled out total seating capacity of buses.
क्या क्या गिवन है? ये कह रहे हैं कि जो 5 बसेस हैं उनकी सीटिंग कैपेसिटी गिवन है आपके पास और percentage of seats filled given है। फील्ड है दैट मीन्स कि you can find out the vacants. Okay, some of the data is missing and denoted as N A. कुछ डाटा यहाँ पे मिसिंग है आपके पास में। अब उसने साथ में कुछ और भी पॉइंट्स यहाँ पे आपको बताए। क्या है? The total number of vacant seats in all 5 buses together is 40। Total vacant seats कितनी है? 40 है। Okay, the number of seats in bus D and E together is 65। D और ई के अंदर जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं they are 65। This is given. That means what कि इसकी हेल्प से जो आपके पास मिसिंग डाटा है उसको आप कैलकुलेट कर सकते हो। अब देखो, जब भी आपके पास इस तरह की डीआई मिलती है तो हमने देखना है कि हमें कितने क्वेश्चंस मिल रहे हैं। और जब हम बात करें सेबी की, दैट मीन्स कि हमें, अ, क्वेश्चंस इस पे, अ, 4 टू 5 क्वेश्चंस तो मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो अब उस केस के अंदर क्या है कि आपने पहले इसको सॉल्व कर लेना है सो दैट कि बाद में क्वेश्चंस को आप इजीली सॉल्व कर पाओ। ओके, तो स्टार्ट करें। देखो, देखिए जब भी हम डीआई कर रहे हैं तो उससे पहले, अ, दो टॉपिक्स तो आप अच्छे से कर लीजिए। One is percentage and second is ratio, क्योंकि ये दोनों कंसेप्ट्स डीआई के अंदर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं। ओके, जैसे यहीं पे है, हम देख रहे हैं क्या परसेंटेज का कंसेप्ट यूज़ हो रहा है, परसेंटेज का कंसेप्ट यहाँ पे यूज़ हो रहा है। तो देखो, अब अगर हम यहाँ पे देखें तो कह रहे हैं जो बस ए है उसकी टोटल सीटिंग कैपेसिटी कितनी है, दिस इज 20, 20 पैसेंजर्स उसमें आ सकते हैं। और कह रहे हैं percentage of seats filled, filled seats कितनी है, दिस इज 60%। 60% दैट मीन्स कि जो वैकेंट सीट्स हैं वो कितनी रहेंगी। अगर हम वैकेंट की बात करें तो वैकेंट कितने, total is always 100%, total is always 100%, that means vacant is 40% and 40% of 20 is equal to what, this is 8। Okay, कैसे फाइंड आउट किया मैंने, सिंपल आपने ये देखना है, देखो इसका जैसे 40% आपको कैलकुलेट करना है तो परसेंटेज है वो दो जीरो के साथ में कैंसिल आउट हो जाती है। सिंपल इसको करो, सिंपल क्या आ गया, फोर टू एट। ओके, सेम वे अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो 80% is filled, that means 20% vacant and 20% of 60, sorry 30, कितना हो गया आपके पास में 6। ओके, सेम वे यहाँ पे देखिए क्या है, 60% फिल्ड, दैट मीन्स 40% वैकेंट, तो ये कितना हो गया पंद्रह चौके साठ, दैट मीन्स 6, 6 इज वैकेंट। क्लियर। अब यहाँ पे उसने एक पॉइंट दिया है हमें क्या कि जो नंबर ऑफ वैकेंट सीट्स हैं वो टोटल कितनी है 40, और अगर हम यहाँ से देखें तो ये मेरे पास कितना हो गया 20, 20 तो फील्ड है, वैकेंट है मेरे पास में किसकी, ए बी सी की। दैट मीन्स व्हाट कि यहाँ पे आपके पास में जो वैकेंट है डी और ई की, दैट इज 40, डी और ई की जो वैकेंट है।
वो कितनी आ गई आपके पास? 20। ये वाला पॉइंट क्लियर है। देखो अगर किसी भी पॉइंट में प्रॉब्लम आती है in that case comment in the comment section, okay. बिल्कुल हेजिटेट नहीं करना, अभी से हम धीरे धीरे प्रिपरेशन करेंगे तो आप देखोगे कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बड़ा अच्छे से हो गया। हाँ जी, तो यहाँ पे 20 कैसे आया, आई होप सभी को पता चल गया। देखो हमने यहाँ से वैकेंट निकाला कि ए बी सी की वैकेंट कितनी आ गई, 20। इसने कहा है कि टोटल वैकेंट कितनी है, 40। दैट मीन्स व्हाट कि यहाँ से आपके पास में जो डी और ई की वैकेंट है वो कितनी आ गई है, 20। क्लियर। अब डी और ई की अगर हम वैकेंट की बात करते हैं तो यहाँ पे उसने क्या कहा, लेट अस से कि ये जो है ये डी है, ये है हमारे पास ई। अब यहाँ पे देखो ये कितना है, 70% इसका फील्ड है, दैट मीन्स कि 30% कितना क्या है, वैकेंट है। अब percentage to fraction, fraction to percentage में सभी स्टूडेंट्स को बार बार कहती हूँ कि सभी को लर्न होने चाहिए। अब यहाँ पे अगर हम 70 की बात करें, 70% फील्ड है, 30% क्या है, vacant, that means three by ten क्या है, वैकेंट है। तो हम यहाँ पे क्या इसकी जगह पे क्या कर सकते हैं, three by ten of total seat. ठीक, point is clear. Same way E का अगर हम देखें तो 66.66% क्या है, फील्ड है, दैट मीन्स कि वैकेंट कितनी है, 33.33%, दैट मीन्स कि वन बाई थ्री। तो यहाँ पे ये कितना हो गया, one by three of E is equal. I hope सभी को क्लियर है ये वाला पॉइंट। एक एक पॉइंट बिल्कुल आराम से करा रही हूँ, एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता आपके पास, बट जब आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे तो ऑटोमेटिकली स्पीड बढ़ेगी, ऑटोमेटिकली स्पीड बढ़ेगी, इसलिए कंसेप्ट पे फोकस जरूर करना है। अब यहाँ पे देखो ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ, हमने कैसे किया। अब ये कितना आ गया आपके पास में, this is nine D plus ten E, ये थर्टी इधर चला गया, कितना बन गया आपके पास 600। ये एक इक्वेशन बन गया, क्लियर। और साथ में उसने क्या कहा है, डी और ई की टोटल सीट्स कितनी है, 65, दैट मीन्स कि D plus E is equal to 65। अगर मैं इसको 9 से मल्टीप्लाई करती हूँ, नाइन डी हो जाएगा, कितना आ गया ये आपके पास में, nine D plus nine E is equal to sixty five से इसको मल्टीप्लाई करोगे कितना आ गया ये आपके पास में, नौ छः के चौवन और ये five ninety five, yes this will be five eighty five. Okay, solve किया हमने, क्या वैल्यू आ गई, E is equal to 50। E की वैल्यू क्या है, 15। अब टोटल कितना है, 65 टोटल। यहाँ पे हमने ये जो है स्टेटमेंट ये क्या डिनोट कर रही है, D plus E is equal to 65। Okay, अब ई की वैल्यू आपके पास 15, दैट मीन्स कि जो डी है, डी की वैल्यू कितनी होगी आपके पास, तो यहाँ से क्या पता चला हमें, दिस इज, uh, 50, ओके, दिस इज 15। अब अगर हम बात करते हैं वैकेंट सीट्स की, तो वैकेंट सीट्स कितनी है और फील्ड कितनी है। अगर हम वैकेंट यहाँ पे देखें तो कितनी है, 30%, दैट मीन्स कि 15, यहाँ पे है वैकेंट कितनी, वन थर्ड, दैट मीन्स कि फाइव, ये होगी vacant. Same way field, field तो ऑब्वियसली इसका जो जैसे ट्वेंटी है, ट्वेंटी से एट गए, ट्वेल्व फील्ड है। ये यहाँ से अगर हम देखें तो ये हो गया आपके पास में। अगर मैं फील्ड की बात करूँ कितनी है, ट्वेल्व, आठ तीन चौबीस, ट्वेंटी फोर, सोलह पाँच, सोलह पंद्रह छः नब्बे, दैट मीन्स कि नाइन। और ये है आपके पास में फील्ड सेवेंटी परसेंट, दैट मीन्स कि थर्टी फाइव हो गया। और ये है आपके पास में, अ, फाइव फील्ड है तो टेन कितनी हो गई आपके पास में, क्लियर। तो ये हमारे पास में सारा डाटा आ गया। अब ये डाटा आने के बाद भी क्वेश्चंस तो काफी इजीली आप सॉल्व कर सकते हो। अब देखते हैं क्वेश्चंस कैसे आए हुए हैं, ठीक है। ये जो डाटा है, एक बात और, जब भी डीआई करते हो तो उस केस में जो भी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर रहे हो या कोई भी डीआई है तो उसके अंदर जो जो भी आप कैलकुलेशन के बाद आपकी वैल्यूज़ है उनको साफ-साफ नोट डाउन कर लेना है, क्योंकि वही सारी वैल्यूज़ आपको आगे जो क्वेश्चन है उनमें हेल्पफुल रहने वाली हैं। ओके, ये कुछ ना, अ, जब हम पढ़ते हैं तो उस टाइम पे हमें स्टार्टिंग से ऐसी हैबिट बना के रखनी चाहिए सो that कि एग्जाम के अंदर कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन है सेम वही है अपना, क्या कह रहा है, what is the average of vacant seats of B C D E. B C D E की वैकेंट सीट्स कितनी है। तो अगर हम वैकेंट सीट्स की बात करें बी सी डी ई, तो अब यहाँ पे देखिए आप, अभी हमने जो इंफॉर्मेशन थी आपके पास में, यस ये आ गया। अभी जो हमने किया था सोल्व सारा मैंने यहाँ पे टेबल की फॉर्म में रख दिया है आपके पास में, सो दैट कि हर एक क्वेश्चन के लिए ऐसे पीछे बार बार ना जाना पड़े आपको। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या आ रहा है, average seats of B C D E, B C D E. अब वैकेंट अगर हम देखें तो टोटल वैकेंट वाज फोर्टी, तो कितनी होगी ये टोटल थर्टी टू। और एवरेज कैसे फाइंड आउट करते हैं हम, average is equal to total divided by number of seats, तो ये कितना है फोर, कितना आ गया आपके पास eight. So your answer will be option B, option B eight will be the correct answer, eight will be the correct answer. Done. Next देखिएगा, if the number of vacant seats were distributed in degree pie chart. अब देखो को जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन तो डाटा टेबल का है, बट साथ में पाई चार्ट का कंसेप्ट भी यहाँ पे आ गया है। क्या कह रहा है कि जो डिस्ट्रीब्यूट किया उसको पाई चार्ट के अंदर, then what would have been the central angle for bus A, bus A के लिए सेंट्रल एंगल क्या रहेगा। तो अब हम यहाँ पे देखें, हाँ जी, जो बस ए है, बस ए यहाँ पे आपके पास में कहाँ पे है, यस, हाँ, if the number of vacant seats को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, बस ए के अंदर वैकेंट सीट्स कितनी है, एट है, एट है। और जो पाई चार्ट है।
वो टोटल किसको बताता है? अगर हम बात करते हैं परसेंटेज के अंदर, देन परसेंटेज में ही होता है 100%, बट अगर डिग्री की बात हो रही है तो डिग्री में हमेशा कितना होता है 360 डिग्री। ये पॉइंट हमेशा याद रखना है सभी ने, ऑलवेज रिमेंबर कि जो परसेंटेज है that is 100%, in degree this is 360 degree. Okay, अब यहाँ पे देखो क्या है, हाँ जी क्या कह रहा है, नंबर ऑफ वैकेंट सीट कितनी थी 8, इसको पाई चार्ट पे रखना है तो 8 बाई टोटल इज 40 एंड 360, कितना आ गया आपके पास, this is 72 degree. So your answer will be 72 degree. Clear? Next देखिएगा, yes, if the what is the ratio of the number of filled seat of bus filled B की and vacant of A, vacant A की। अब फील्ड बी की देखेंगे तो हमारे पास में कितना दिखाई दे रहा है, दिस इज 24, ओके, और ए की वैकेंट देखें दिस इज 8, रेशियो है दैट मीन्स कि कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या आ गया 3 ratio 1, 3 ratio 1 will be the correct answer. Next देखिएगा, यस नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे। देखो जब सेबी का एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको प्रैक्टिस तो काफ़ी ज़्यादा करनी है, प्रैक्टिस क्योंकि कैसा भी डीआई आ जाता है एग्जाम के अंदर, और ग्रेड ए का एग्जाम है दैट मीन्स कि यहाँ पे ऑब्वियसली, अ, जो लेवल रहेगा क्वेश्चंस का लेवल हाई रहेगा। ओके, तो बिल्कुल इजी क्वेश्चंस नहीं मिलने, बट अगर कंसेप्ट क्लियर है तो डिफिकल्ट भी इजी लगेगा। सो, अभी से प्रिपरेशन शुरू कर दो, बार बार रिपीटेडली कह रही हूँ, खास करके क्वांट के लिए अभी से प्रिपेयर करना शुरू कर देंगे सभी। हाँ जी, आगे क्या है, if 20% of seat of bus E were occupied by the people ageing 60। अब यहाँ पे बस ई की अगर हम बात करें तो बस ई के अंदर देखो फील्ड सीट कितनी है, 8, 10 है, 10 सीट्स हैं फील्ड। और ये क्या कह रहा है कि 20% occupied by age 60%, greater than 60% कितनी है, 20%, 20% of what, 10, that means this is equal to 2। 20% कितना हो गया, 2 के इक्वल हो गया। साथ में क्या कह रहा है, 40% by female, 40% of 10 is equal to 4। Okay, 50% occupied by male below 60, 50% below 60 male, that means कि 5। क्लियर? अब यहाँ पे देखो क्या है आगे, यहाँ पे छोटा सा पॉइंट है कि जो टोटल सीट है वो तो 10 है, बट यहाँ पे मेरा जो टोटल है वो कितना बन रहा है, 11 का बन रहा है, 11 का बन रहा है। यहाँ पे क्या पॉइंट है कि इसका मीनिंग ये हो गया कि जो बाकी की अपनी ये जो है।
ठीक है, तो इसका मीनिंग ये है कि जो 60% से ज़्यादा के लोग हैं हमारे पास है 2, और फीमेल टोटल कितनी है 4। फीमेल कितनी है टोटल हमारे पास 4। दैट मीन्स व्हाट कि जो एक फीमेल है आपकी उसकी एज क्या है, ग्रेटर देन 60 है। ओके, और यही आपका क्वेश्चन है क्या, what was the total number of seats occupied by female ageing above 60। So कितना आएगा आपके पास में 1। ओके 1। नेक्स्ट देखिएगा, next if 20% of passenger of bus D go down Yarawali bus stop. अब यहाँ पे डी की हम बात कर रहे हैं तो डी के अंदर टोटल नंबर ऑफ पैसेंजर्स कितने आए थे हमारे, थर्टी फाइव, 35 पैसेंजर्स थे, और ये कह रहे हैं कि इसके अंदर से यरावली पे 20% उतर गया। तो 20% कितना हो गया इसका, 20% दैट मीन्स कि हाँ जी सेवन, सेवन पैसेंजर कह रहे हैं आ गए, माइनस हो गए। And 2 passengers boarded bus from the base same bus stop, 2 आ गए। ओके, दैट मीन्स जो यहाँ पे एक बस स्टॉप इन्होंने कहा है दैट इज यारावली बस स्टॉप पे डी के अंदर टोटल नंबर ऑफ पैसेंजर्स कितने हो गए, थर्टी, थर्टी फाइव थे, 7 उतर गए हैं और 2 न्यू आ गए हैं। दैट मीन्स व्हाट कि टोटल 30 पैसेंजर्स हैं बस के अंदर। अब साथ में उसने क्या और इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड की है, the conductor start charging from Yarawali bus stop, the number of adult and children in the bus were in three ratio two ratio one, two ratio one. Okay, तो यहाँ पे आप देख रहे हो रेशियो का कंसेप्ट आ गया। तो मैं अभी पहले भी आपको बता चुकी हूँ रेशियो और परसेंटेज, जब डीआई कर रहे हो तो रेशियो और परसेंटेज के कंसेप्ट पहले क्लियर करके चलो आप, पर दोनों क्लियर होंगे तो डीआई इजी रहेगी आपके लिए। तो अगर यहाँ पे वो कह रहा है क्या अडल्ट और चिल्ड्रन, अडल्ट और चिल्ड्रन की ratio, sorry this is children, yes, adult और चिल्ड्रन की रेशियो कितनी है आपके पास, टू रेशियो वन। अब अगर इस 30 को टू रेशियो वन के अंदर डिवाइड करो तो कितना बनेगा, 20 एंड 10। दैट मीन्स कि 20 कौन है, अडल्ट है और 10 चिल्ड्रन है। सिंपल। आगे देखो, if the total collection of the bus fare was 800 then what is the bus fare of each child. तो एक चाइल्ड का बस फेयर आपको बताना है। ओके, अब हमें आगे भी कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है, क्या है, consider there were no other stoppage till the final stoppage and the bus ticket for was free till Yarawali. Yarawali तक के कोई पैसे नहीं लगे, this was free. And the children ticket price was half than that of adult. कह रहा है जो चिल्ड्रन है, चिल्ड्रन का प्राइस कितना है, फेयर हाफ है किससे, अडल्ट से। सो लेट अस से कि भाई जो चिल्ड्रन है, चिल्ड्रन के एक्स रुपीज लग रहे हैं तो अडल्ट के कितने लग रहे हैं, टू एक्स। ओके, अब अडल्ट कितने हैं, ट्वेंटी, ट्वेंटी अडल्ट के जो फेयर है कितना है, टू एक्स, कितना हो गया, फोर्टी एक्स।
चिल्ड्रन कितने हैं? 10, फेयर कितना है? X rupees, that means X. Total क्या कह रहा है, कितना कलेक्शन है? 800। दैट मीन्स कि 50x is equal to 800 and x is equal to 16। X is equal to 16 and x हमने क्या कंसीडर किया है? चिल्ड्रन का फेयर, सिंगल चाइल्ड का जो फेयर है that is x and this is 16। So your answer will be rupees 16। Okay, हाँ जी, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्या है? What was the difference between the number of vacant seat in bus C, vacant seats in bus C and number of filled seat in bus D. तो अब फील्ड सीट ऑफ डी कितना है आपके पास में? Filled D this is 35 and vacant in C this is 6। और क्या कहा है आपको? डिफरेंस। तो अगर हम बात करते हैं डिफरेंस की, difference is equal to 35 minus 6, कितना है? 35 माइनस 6, दैट मीन्स 29। ओके, अब हमारे ऑप्शन में तो 29 है नहीं, ऑप्शन में 29 है नहीं, तो ये अपने पास में क्या आ जाएगा? None of these, none of these will be the correct answer. Clear? कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो इसके अंदर? हाँ जी, किसी को कोई भी माइनर सा डाउट क्लियर है? हाँ जी, अब देखिए अगर हम प्रैक्टिस करना चाहते हैं, बात आ रही है कि हाँ जी डाटा टेबल, यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि कितना आप कर पा रहे हो, कितने आपके कंसेप्ट क्लियर है और कितनी आपकी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। कई बार क्या होता है कंसेप्ट तो हमारे क्लियर है बट हमें टाइम काफ़ी ज़्यादा लग रहा होता है, दैट मीन्स कि मुझे प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट है। ओके, तो अगर आपको डाटा टेबल के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट है या फिर आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं है, इन दैट केस आप अगर डाटा टेबल को प्रिपेयर करना चाहते हो तो देखो है, जो सिंगल सिंगल टॉपिक को आप अभी से प्रिपेयर करना शुरू कर सकते हो, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे डाटा टेबल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो मैंने लिंक प्रोवाइड किया है, अभी पीडीएफ आपकी प्रिपरेशन करवा रहा माइक्रोवर्सेस के थ्रू, सो दैट कि आप सिंगल सिंगल टॉपिक को प्रिपेयर कर सको। ओके, तो यहाँ पे मैंने आपको दो लिंक प्रोवाइड करे हैं and both these links are also available in the description. First is SEBI microverses. SEBI के जितने भी टॉपिक्स हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, उनके सिंगल सिंगल टॉपिक के लिए आप प्रिपेयर कर सकते हो, कोई भी सब्जेक्ट है, ठीक है। दूसरा डाटा टेबल जो हमने आज किए हैं, तो अगर आपको डाटा टेबल के माइक्रोवर्सेस की ज़रूरत है, इन दैट केस आप इस पर्टिकुलर लिंक पे जाएंगे और इस माइक्रोवर्स पे आपको मिल क्या रहा है। देखो अगर आपको डाटा टेबल प्रिपेयर करना है, इन दैट केस देखिए, <clears throat> हाँ जी, यहाँ पे आप देख सकते हो, हाँ जी, 2 वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है, 2 वीडियो लेक्चर्स यहाँ पे अवेलेबल है। इसके अलावा वेब नोट्स आपको मिल रहे हैं, इसके अलावा आपको 498 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिल रहे हैं। जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है they are also in the form of test. जब आप इसको चेक कर रहे हो, in that case you are also getting Three minutes trial, three minutes का आप ट्रायल भी ले सकते हो, जिसके अंदर आप वीडियो लेक्चर्स, वेब नोट और टेस्ट के ऊपर चेक कर सकते हो कि कैसे आपको टेस्ट यहाँ पे मिल रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए, अगर मान लो मैं ट्रायल लेना चाहती हूँ, मैंने यहाँ पे कहा स्टार्ट थ्री मिनट्स ट्रायल, ओके। अब यहाँ पे हमने जब ट्रायल लेना है तो ये यहाँ पे देखो क्या क्या मिल रहा है आपको, क्लास वीडियो लेक्चर्स टू, दोनों को आप एसेस कर सकते हो। उसके अलावा क्या है आपके पास में, हाँ जी, वेब नोट, आप वेब नोट देख सकते हो। इसके अलावा आपके पास में क्या है, हाँ जी, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देख सकते हो, okay. And these multiple choice questions are in the form of test, और उसको भी आगे आप फर्दर कस्टमाइज कर सकते हो, okay. Yes, this is loading. हाँ जी, देखिए ये आपके पास में जो क्वेश्चन है फोर नाइन्टी एट, ये किसकी फॉर्म में आ गया आपके पास, टेस्ट, टेस्ट वन, टेस्ट टू, ये देखो सारे के सारे आपको यहाँ पे मिल गए। व्यू ऑल करेंगे, in that case you will get all the tests in the form of, आप सिंगल सिंगल टेस्ट को अटेम्प्ट करोगे। इतना ही नहीं है, जब आप टेस्ट को अटेम्प्ट करें उसके बाद सभी क्वेश्चंस को आप टेस्ट लॉग्स में जाके चेक कर सकते हो, उसका रिव्यू आप ले सकते हो। Each and every questions will be available with detailed explanation, सभी की पूरी की पूरी एक्सप्लेनेशन के साथ में क्वेश्चंस आपको अवेलेबल रहे। ओके, यस, यहाँ पे देखो सारे आपको टेस्ट्स की फॉर्म में मिल रहे हैं क्वेश्चन। इससे आपकी काफ़ी अच्छे तरीके से प्रिपरेशन हो जाएगी, आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। Okay, so it was all for today. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.